akhilesh yadav ने इस मामले में ट्वीट किया है। अपने ट्वीट में उन्होंने क्या कुछ कहा है वो भी आपको बता देते हैं। संभल में शांति की अपील के साथ ही ये भी अपील है कि कोई भी इंसाफ की उम्मीद ना छोड़े, ना इंसाफी का हुक्म ज्यादा दिन नहीं चलता, सरकार बदलेगी और न्याय का युग आएगा। akhilesh yadav ये ट्वीट कर रहे हैं क्योंकि संभल के मुद्दे को लेकर अब सियासत भी देखने को यहां पर मिल रही है। विमल कौशिक हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। विमल, जिस तरह से हमने देखा है कि इस मुद्दे को लेकर अब सियासत भी शुरू हो गई है, एक तरफ केशव प्रसाद मौर्य का बयान आया है, दूसरी तरफ akhilesh yadav भी यहाँ पे बयान दे रहे हैं और न्याय की उम्मीद हम छोड़ नहीं सकते कह रहे हैं।
जी बिल्कुल, देखिए एक तरफ जहां पुलिस का फोकस है कि कानून व्यवस्था को बहाल किया जाए, शांति को व्यवस्था को बहाल किया जाए, तो वहीं दूसरी तरफ अब इस मुद्दे पर राजनीति होगी, क्योंकि एक तरफ अगर bjp को वैसे भी samajwadi party अक्सर इस मुद्दों पर घेरती रही है, और अगर इस मुद्दे की स्पेसिफिक इस मुद्दे की बात करें तो जब सिविल जज की तरफ से ये आदेश दिया गया था कि सर्वे का काम जो है एडवोकेट कमीशन करेगा, तभी से सवाल खड़े हो रहे थे कि कोर्ट ने बिना किसी दूसरे पक्ष को सुने इस तरह का आदेश दे दिया, लेकिन एडवोकेट कमीशन वहां पर पहुंचा और बाकायदा मस्जिद कमेटी की तरफ से सहयोग भी दिया गया। मंगलवार को दो घंटे टीम रही, आज भी जो जानकारी मिल रही है कि तीन से साढ़े तीन घंटे टीम रही, जो फोटोग्राफी वीडियोग्राफी की गई। अब रिपोर्ट उनतीस तारीख को देनी है, लेकिन सियासतदानों की बात अलग है, वो अपनी तरफ से सियासत कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त की अगर मैं बड़ी जानकारी संभल से दूं तो फिलहाल इंटरनेट पर यहां पर पाबंदी लगा दी गई है, इंटरनेट को बंद कर दिया गया, इंटरनेट सेवा को, और ये अगले आदेश तक जारी रहेगा, क्योंकि पुलिस की खासकर सोशल मीडिया पर नज़र थी, क्योंकि ऐसी घटनाओं के बाद अक्सर अफवाहों का दौर जो है वो ज़्यादा चलता है, और खासकर जिस तरीके से तीन मौत की बात आ रही है, जो दूसरा पक्ष है वो पुलिस पर आरोप लगा रहा है कि पुलिस की तरफ से फायरिंग की गई, जबकि पुलिस का कहना है कि उपद्रवियों की तरफ से फायरिंग की गई। तो ऐसे में माहौल एक बार फिर से ना खराब हो जाए, इसको लेकर इलाके में बहुत ज़्यादा जो है वो सतर्कता पुलिस बरत रही है, और उन इलाकों में खासकर जहां हिंसाग्रस्त जो इलाके हैं वहां पर पूरी तरीके से तमाम चीज़ों पर नज़र रखी जा रही है, और तमाम जो लोकल लोग हैं, जो अमन कमेटी से जुड़े हुए लोग हैं, उनसे भी बात की जा रही है और माहौल को शांत कराने की कोशिश की जा रही है। तो पुलिस की कोशिश यही है कि जल्द से जल्द स्थिति को पूरी तरीके से नियंत्रण में तो लिया जा चुका है, लेकिन जिंदगी दोबारा से सामान्य बनाई जा सके और दोबारा से, क्योंकि अभी इस मामले में तीन दिन बाद कोर्ट में सुनवाई होगी, तो ऐसे में देखना होगा कि कोर्ट का क्या रुख रहता है, क्योंकि पुलिस और प्रशासन को भी वहां पर अपनी रिपोर्ट फाइल करनी पड़ सकती है। कोर्ट जो है वो जाने जानना चाहेगा कि आखिर जब टीम वहां पहुंची तो ऐसी स्थिति क्यों हुई, ऐसी स्थिति की नौबत क्यों आई, क्या पुलिस प्रशासन पहले से मुस्तैद नहीं था, क्या पुलिस प्रशासन को इस बारे में पहले से कोई भनक नहीं थी, क्योंकि मंगलवार को जब पहली बार टीम गई थी तब भी वहां पर कुछ लोग इकट्ठा हुए थे जिन्होंने माहौल खराब करने की कोशिश की थी, लेकिन बाद में पुलिस ने स्थिति को नियंत्रण में किया, क्योंकि मस्जिद कमेटी की तरफ से भी पूरा सहयोग दिया जा रहा था, तो लिहाजा उस, उनकी तरफ से भी लोगों को समझाया गया। तो ऐसे में आज अचानक से ऐसा क्या हुआ कि स्थिति इस तरह से खराब हो गई कि कई गाड़ियों में आग लगाई गई, बाकायदा तीन लोगों की मौत हो गई। ये बड़ा एक, एक बड़ी घटना है। इसको लेकर जाहिर तौर पर आने वाले दिनों में योगी सरकार पर जो विपक्ष है वो हमलावर रहेगा।
लेकिन विमल, एक जो अधिकारियों के बयान हम सुन रहे थे उसमें साफ नजर आ रहा है कि प्लान किया गया था इस विरोध प्रदर्शन को पूरी तरह से। खासकर जो अधिकारी कह रहे हैं कि 12 से 13 साल के बच्चे, उनको आगे मोर्चे पे रखा गया था, महिलाओं को छत पे खड़ा किया गया था ताकि वहां से पत्थरबाजी की गई।
जी बिल्कुल, देखिए मैंने खुद, क्योंकि मैं मौके पर था और वहीं पर एक एसआई तैनात थे, जो एसआई विनय है, उनसे बात की। उन्होंने पूरी घटना को ना सिर्फ अपनी आंखों से देखा, वो उस दौरान वहां मौजूद थे, उनकी ड्यूटी जो है वो मस्जिद पर ही थी। उन्होंने साफ तौर पर बताया कि किस तरीके से पूरा घटनाक्रम हुआ। सुबह छः सवा छः बजे के आसपास जो है पुलिस बल वहां पर तैनात हो गया था, जो टीम थी एडवोकेट कमीशन वो वहां पर पहुंचा और उसके बाद जैसे ही वो अंदर गया, इतने में ही अचानक से अंदर अंदर अलग अलग गलियों से निकलकर भीड़ पहुंची और ज़्यादातर लोगों ने अपने चेहरों को मास्क से, रुमाल से, कपड़ों से कवर किया हुआ था और बाकायदा जब भीड़ आ रही थी उन्होंने जो रास्ते में सीसीटीवी थे उनको तोड़ दिया था। तो ये जो दो तीन चीज़ें हैं ये अपने आप में बताने के लिए काफ़ी हैं कि एक प्लानिंग के तहत हुआ। प्लस एक चीज़ और कि उन्होंने कहा कि बाहरी लोग इसमें शामिल थे, तो यानी कि ये प्लानिंग रही होगी जिससे उन्हें ये जानकारी थी कि आज सर्वे की टीम यहाँ पहुँचेगी, तो बाहर से लोग आने में भी समय लगा होगा। और बाकायदा एक और जानकारी जो चौंकाने वाली जानकारी जो खुद जो मुरादाबाद मंडल के कमिश्नर हैं उन्होंने दी कि महिलाएं छत से पत्थर चला रही थी, तो क्या घरों में घरों में पत्थर जमा किए गए थे, क्या जिस तरीके से जिन गाड़ियों में आग लगाई, क्या पहले से बॉटल में पेट्रोल मौजूद था, किस तरीके से ये तमाम चीज़ें हुई। तो ये तमाम घटनाक्रम ये बताने के लिए काफ़ी है कि कहीं ना कहीं इसमें कोई ना कोई एक बड़ी साजिश थी जिसकी कीमत तीन लोगों को अपनी जान देकर चुकानी पड़ी और साथ ही साथ इसमें बच्चों का भी बड़े लेवल पर इस्तेमाल किया गया। ये जानकारी खुद ही पुलिस भी मानकर चल रही है कि बच्चों का इस्तेमाल किया गया जो लगातार पथराव कर रहे थे। बाकायदा जो आसपास के इलाके में जो कंस्ट्रक्शन चल रहा था वहां से भी ईंट पत्थर लिए गए, दीवारों को तोड़कर वहां से ईंट पत्थर लिए गए और वो पुलिस प्रशासन के लोग जो थे उन पर बरसाए गए। तो माहौल खराब करने की पूरी साजिश थी, लेकिन इस साजिश के सूत्रधार कौन है, अब जो पुलिस का मकसद यही है कि इसका पता लगाए और उन लोगों तक पहुंचे। जी
लेकिन विमल, इन सब के बीच एक बड़ा सवाल अभी भी हो जाता है, जिस बात को लेकर यह पूरा विवाद हुआ था कि मंदिर है या मस्जिद है, वो उस रिपोर्ट से कोई खबर मिली है? कोई जो सर्वे चल रहा है वहां से कोई अंदर से खबर आखिरकार?
देखिए, सर्वे के से रिलेटेड कोई जानकारी अभी कोई भी अधिकारी देने से बच रहा है क्योंकि मामला कोर्ट में है और रिपोर्ट जो है कोर्ट में ही फाइल की जानी है। लेकिन जो जानकारी मंगलवार को आई थी कि सर्वे में कुछ खास नहीं लगा है, लेकिन सब बड़ा सवाल यही है कि दोनों ही पक्षों की अपनी अपनी दलील है। जहां तक हिंदू पक्ष की तरफ से जो ये याचिका लगाई गई जिसमें ये कहा गया कि वहां पर श्री हरि मंदिर है और जबकि जो मुस्लिम पक्ष के लोग हैं उनका ये कहना, जो मस्जिद कमेटी के लोग हैं उनका ये कहना है कि यहाँ पर कभी भी कोई मंदिर नहीं रहा था, एक खाली जमीन थी जिसमें।
ठीक है, ठीक है विमल, रोक रहा हूं, रोक रहा हूं। एक और बड़ी खबर, एक और बड़ी खबर, बड़ी खबर दर्शकों, एक वॉक थ्रू चलाते हैं।
संभल की शाही jama masjid पर जो बवाल हुआ उसमें पुलिस ने पुष्टि कर दी है दो लोगों की मौत की। और दरअसल उपद्रवियों के हाथ में ना सिर्फ पत्थर थे बल्कि बड़ी संख्या में हथियार भी थे, जिससे ताबड़तोड़ गोलियां चलाई गई। पुलिस का ऐसा दावा है कि कई लोग जो पुलिसकर्मी हैं वो भी घायल हुए, उसमें उन, उनको गोलियों के छर्रे लगे हुए हैं। और जिस तरीके से दो लोगों की मौत की खबर आ रही है उसमें पुलिस का कहना है कि यह अभी जांच का विषय है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद साफ हो पाएगा कि क्या गोली लगने से उनकी मौत हुई या फिर उनकी मौत की वजह क्या है। लेकिन जिस जिस तरीके से केवल मस्जिद के पास ही नहीं, उसके जो आसपास की गलियां हैं जहां से भीड़ निकली उस रास्ते में भी ये देखिए, ये ये जो दिल्ली नंबर की गाड़ियां हैं तमाम, वही उस बात की तस्दीक कर रही है कि किस तरीके से बाहर से आई हुई गाड़ियों को ही टारगेट किया गया। इनमें भी देखिए किस तरीके से तोड़फोड़ की गई। और ये अंदर की गलियों वाला रास्ता है जहां पर अब साफ सफाई का काम चल रहा है, क्योंकि तमाम ईंट पत्थर जो बड़ी संख्या में यहाँ पर पड़े हुए थे उन सभी को इकट्ठा करके हटवाया जा रहा है। और देखिए ये यहाँ पर लोग जो उस वक्त यहाँ जो जिनके घर हैं वो किस तरीके से दहशत में, क्योंकि भीड़ बड़ी संख्या में आई और इकट्ठे यहाँ पर इस तरीके से पथराव किया गया और दूर दूर तक ऐसे ही पत्थर जो हैं वो पड़े हुए हैं और उनकी निशानियां जगह जगह दिख रही हैं कि कितना भयानक मंजर था। और अब लगातार जो क्योंकि इस इलाके के आसपास के तमाम जो सीसीटीवी थे उनको तो उखाड़ दिया गया, तोड़ दिया गया या फिर आ, उनको कोशिश की गई कि उसमें फुटेज ना कैद हो। देखिए ये यहाँ पर भी सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ है, लेकिन इसका जो मुंह है वो घर की तरफ है। इसके इसके अब ये भी चेक करने की कोशिश की जाएगी क्या इसमें कुछ उस उस वक्त घटनाक्रम का कोई तस्वीर इसमें कैद हुई। इसी तरीके से जो भी इलाके में आसपास यहाँ पर सीसीटीवी कैमरे हैं उनकी फुटेज खंगालने की पुलिस कोशिश कर रही है। लेकिन जिस तरीके से इन कैमरों के भी अगर एंगल को देखें तो ऐसी जानकारी लग रही है कि शायद इनको भी जानबूझकर जो उपद्रवी थे उन्होंने या तो मोड़ने की कोशिश की जिससे इस, इन कैमरों में उनकी तस्वीरें ना कैद हो पाएँ, और कई लोगों ने अपने चेहरे भी कवर किए हुए थे। तो जाहिर तौर पर <laughs> एक बड़ी साजिश की तरफ ये तमाम चीज़ें इशारा कर रही हैं। तो बहरहाल अब पुलिस जो है वो धरपकड़ अभियान में जुटी हुई है और लगातार तलाश की जा रही है उन लोगों की जो इस पूरी घटना को अंजाम देने के लिए जो पहले से साजिश रच रहे थे या फिर एक एक जो पूरा प्लान था वो किस तरीके से अंजाम दिया गया, तमाम चीज़ें पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में सामने आएंगी। साथ ही साथ पुलिस इस बात के भी जो तमाम अमन कमेटी है उसके ज़रिए बातचीत करने की कोशिश करेगी, क्योंकि अभी जो जानकारी मिल रही है कि इसी इलाके में, इसी मोहल्ले में एक और जो जगह है जहां पर अब से कुछ देर पहले वहां पर भी भीड़ कुछ उग्र हो गई थी और वहां पर भी छोटी मोटी पथराव की घटना हुई, लेकिन प्रशासन उसके इस सुबह की घटना के बाद एकदम मुस्तैद है और घटना को तुरंत ही काबू में कर लिया गया और बहरहाल इलाके में पूरी तरीके से शांति बहाल कर ली गई है। संजय के साथ विमल कौशिक, News 24, संभल, उत्तर प्रदेश।
तो आपको बता दें कि किस तरह से आज सुबह से ही संभल में पूरी तरह से ये हिंसक विरोध प्रदर्शन देखने को मिला था। अभी तक जो खबर सामने आई है उसके मुताबिक इस विरोध प्रदर्शन में तीन लोगों की मौत हो गई है। अधिकारियों की तरफ से जो दावा किया जा रहा था कि हजारों की संख्या में यहां पर स्थानीय लोग पहुंचे हुए थे, जमकर पत्थरबाजी की गई, जो गाड़ियां वहां पर मौजूद थी उनको चलाया गया, कई महिलाओं को छत पे तैनात किया गया था, पत्थर जमा किए गए थे और पूरे प्लान के तहत इस विरोध प्रदर्शन को अंजाम दिया गया। हालांकि प्रशासन ये कह रहा है कि अभी संभल में स्थितियां काबू में है, नियंत्रण में है, अभी किसी तरह से कोई हंगामा, कोई विवाद वहां पे नहीं हो रहा है। लेकिन सुबह ठीक साढ़े छह बजे जब अधिकारियों की टीम मस्जिद में सर्वे करने पहुंची थी, तभी अचानक ये विवाद वहां पे हुआ था। उस वक्त की तस्वीरें हम आपको दिखा भी रहे हैं।
संभल इलाके में जो भीड़ आई थी, जो उपद्रवी थे, वो इस तरीके से प्लानिंग कर रहे थे कि उनके चेहरे किसी को ना पता चले। बाकायदा ना सिर्फ चेहरों को कवर किया हुआ था, बाकायदा जो इलाके में आसपास सीसीटीवी कैमरे लगे हुए थे उनको भी तोड़ा गया। देखिए ये भी इसी तरीके का एक सीसीटीवी कैमरा है जो जानकारी मिल रही है। ये जो आप पोल देख रहे हैं इस पोल के ऊपर लगा हुआ था और इसी तरीके से रास्ते में जितने भी सीसीटीवी कैमरे लगे हुए थे, चाहे लोगों के अपने घरों के बाहर हों, मार्केट के बाहर हों, <coughs> उन सभी को इसी तरीके से पत्थर मारकर या डंडों से तोड़ा गया या फिर अंदर की तरफ मोड़ दिया गया कि जैसे उसमें कोई भी किसी की भी तस्वीर कैप्चर ना हो। इसी तरीके से मैं देखिए एक घर के बाहर भी जो सीसीटीवी कैमरे हैं उनको दिखा रहा हूं कि यहाँ पर इन लोगों ने घर के बाहर सीसीटीवी कैमरे लगाए थे, लेकिन उनको भी नुकसान पहुंचाया गया, उनको भी पत्थर मारकर तोड़ा गया। और कैमरे हालांकि लगे हुए हैं अभी भी दीवार पर, लेकिन यहाँ से जो कुछ तस्वीरें कैद हुई होंगी वो प्रशासन ने इसकी जो डीवीआर है वो अपने कब्जे में ले लिया पुलिस ने और अब ये जांच कर रही है। लेकिन जिस तरीके से ये आपको मैं ये कैमरा वो दिखा रहा हूं जो यहाँ पर मेन रोड पर लगा हुआ था और इस तरीके इस तरफ से भी भीड़ आई थी। भीड़ क्योंकि यहाँ पर अलग अलग इलाकों से आई, जो आप मेरे पीछे ये रोड देख रहे हैं यहाँ से भी भीड़ आई, जो इस मस्जिद की तरफ से दूसरी साइड है जो जहाँ मार्केट है वहाँ से भी भीड़ आई, और जो राइट साइड में दूसरी तरफ है वहाँ से भी भीड़ आई। यानी कि तीन तरफ से अलग अलग जगह से भीड़ इकट्ठी हुई और उसने ताबड़तोड़ पथराव शुरू कर दिया। जो गाड़ियाँ दिखी उन गाड़ियों में आगजनी की गई और बाकायदा यहाँ पर आधे घंटे तक एक बेहद ही खौफनाक माहौल रहा था, जिसे अब पुलिस ने पूरी तरीके से काबू में कर लिया है। और देखिए अभी भी जो मस्जिद के आसपास की जो ऊंची इमारतें हैं वहां पर पुलिसकर्मी तैनात हैं जो इलाके में नज़र रखे हुए हैं और बाकायदा जो सकरे इलाके हैं, जो कंस्टडी जो कंजस्टेड इलाके हैं वहां पर ड्रोन कैमरों से भी नज़र रखी जा रही है। और साथ ही साथ लोगों से लगातार अपील की जा रही है कि वो किसी भी तरीके से अफवाहों पर ध्यान ना दें और किसी भी तरीके से माहौल को खराब ना होने दें। कैमरा संजय के साथ विमल कौशिक, News24 संभल।
तो आप देख सकते हैं किस तरह से आ, हमारे संवाददाता विमल कौशिक ग्राउंड जीरो पे पहुंचे हुए हैं और वहां से रिपोर्ट आप तक पहुंचा रहे हैं कि किस तरह के हालात वहां पर थे। आज सुबह विरोध प्रदर्शन हुआ, उसके बाद किस तरह से वहां पे आगजनी की गई है, कई कारों को जला दिया गया है। हालांकि प्रशासन की तरफ से यह दावा किया जा रहा है कि आप किसी तरह की अफवाहों पर ध्यान ना दें।